भगवान Ganesh Ji ने ही महाभारत काव्य अपने हाथों से लिखा था। पौराणिक कथा के अनुसार विद्या के साथ साथ भगवान गणेश को लेखन कार्य का भी अधिपति माना गया है। शांत स्वभाव से अपने कार्य को करते रहते हैं, इसी कारण उनकी लेखन की शक्ति भी अद्वितीय मानी गई है। महर्षि vedvyas भगवान गणेश के इस खूबी के चलते अति प्रभावित थे। जब महर्षि vedvyas ने महाभारत की रचना करने का मन बनाया तो उन्होंने महाभारत जैसे महाकाव्य के लिए एक ऐसे लेखक की तलाश की जो उनके कथन और विचारों को बिना बाधित किए लेखन कार्य करता रहे, क्योंकि बाधा आने पर विचारों की सतत प्रतिक्रिया प्रभावित हो सकती थी। महर्षि vedvyas ने सभी देवी देवताओं की क्षमताओं का अध्ययन किया, लेकिन वे संतुष्ट नहीं हुए। तब उन्होंने भगवान Ganesh ji का ध्यान किया। महर्षि vedvyas ने Ganesh ji से संपर्क किया और महाकाव्य लेखन का आग्रह किया। भगवान Ganesh Ji ने vedvyas जी के आग्रह को स्वीकार कर लिया, लेकिन एक शर्त उनके सन्मुख रख दी। शर्त के अनुसार महाकाव्य को आरंभ होने के बाद एक भी क्षण कथा कहते हुए रुकना नहीं है, क्योंकि ऐसा होने पर Ganesh ji ने कहा कि वे वहीं लेखन कार्य को रोक देंगे। Ganesh ji की बात को महर्षि vedvyas ने स्वीकार कर लिया, लेकिन उन्होंने भी एक शर्त Ganesh ji के सामने रख दी। महर्षि vedvyas जी ने कहा कि बिना अर्थ समझे वे कुछ नहीं लिखेंगे। उनका अर्थ ये था कि Ganesh ji को प्रत्येक वचन को समझने के बाद ही लिखना होगा। Ganesh ji ने महर्षि vedvyas के इस शर्त को भी स्वीकार कर लिया। इसके बाद महाभारत महाकाव्य की रचना आरंभ हुई। कहा जाता है कि महाभारत के लेखन कार्य पूर्ण होने में तीन वर्ष का समय लगा। इन तीन वर्ष में Ganesh Ji ने एक बार भी महर्षि vedvyas जी को एक पल भी रुकने के लिए नहीं बोला। वहीं महर्षि ने भी अपनी शर्त पूरी की। इस तरह से महाभारत पूर्ण हुआ। दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में भी जरूर बताएं।